आज हम बनाएंगे एक स्पेशल चाट रेसिपी जो बनने वाली है आलू से। इसी के साथ कुछ ट्रिप एंड ट्रिक्स हम आपके साथ शेयर करेंगे, तो रेसिपी के एक भी मोमेंट को मिस मत कीजिएगा। क्रिस्पी क्रंची आलू से ये मज़ेदार चाट बना के रेडी करेंगे। और हाँ, अगर चैनल पे नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए। चलिए बना के रेडी करते हैं ये चटकारेदार चाट को। हमने यहाँ पे ले लिए हैं पांच मीडियम साइज़ के आलू, जिसे हमने पिल कर लिया है, यानी कि इन आलू के ऊपर की स्किन हमने हटा दी है। अब हम इस आलू को सेंटर से कट कर लेंगे, यानी कि एक आलू को दो हिस्सों में डिवाइड कर देंगे। बस सेम तरीके से हम यहाँ पे सभी आलू को सेंटर से कट कर लेंगे। लीजिए, सभी आलू को हमने यहाँ पे कट कर लिया है और ले लिया है एक बाउल में पानी। इस पानी में हम आलू को डिप करने वाले हैं, तो इसमें हम ऐड कर देंगे वन टीस्पून Salt. इस पानी में अब हम ऐड कर देंगे कट किए हुए आलू और इसे हम सोक करने के लिए रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए, ताकि आलू में एक अच्छा सा सॉल्टीनेस आ जाए। अब पाँच से दस मिनट के लिए हम इन आलू को पानी में सोक होने देंगे और फिर उसके बाद हम इस पानी को ड्रेन कर देंगे। करीबन दस मिनट के बाद हमने इन आलू में से पानी को निकाल दिया है और एक टिश्यू पेपर की हेल्प से हम इस आलू के ऊपर जो मॉइस्चर है उसे हम पोंछ लेंगे। हमें इन आलू को अच्छे से ड्राई कर लेना है, क्योंकि अब हम इन्हें करने वाले हैं फ्राई। ये जो आलू है वो अच्छे से ड्राई हो चुके हैं, तो चलिए हमारे साथ इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे हमने रख दिया है ऑयल प्री हीट होने के लिए और अब हम इसे ऐड कर देंगे आलू को फ्राई होने के लिए। सभी आलू को हम यहाँ पे एक साथ ऐड कर देंगे और इन्हें हम लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि जो आलू है वो अंदर तक अच्छे से कुक हो जाए। इसकी टोटल कुकिंग प्रोसेस के लिए हमें लगेंगे कम से कम सात से आठ मिनट, क्योंकि हमें यहाँ पे आलू को अच्छी तरीके से कुक कर लेना है। बीच बीच में हम इन आलू को टर्न करते रहेंगे और इन्हें चेक करते रहेंगे। जब ये हल्के से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इन्हें निकाल के चेक कर लेंगे। यहाँ पे हमें करीबन सात से आठ मिनट हो चुके हैं इन आलू को फ्राई करते हुए। तो चलिए चेक कर लेते हैं एक आलू को निकाल के कि ये परफेक्टली फ्राई हुए हैं या नहीं। इन आलू का कलर जो है वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। एक फोक की हेल्प से हम इसे चेक करेंगे कि आलू जो है परफेक्टली फ्राई हुआ है या नहीं। ये जो फोक है वो अंदर तक चला गया है आलू के, इसका मतलब है कि आलू जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। चलिए सभी आलू को हम इस ऑयल में से निकाल लेते हैं और इन्हें साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। आलू को निकाल के हमने पाँच मिनट के लिए इन्हें साइड में रख दिया था ठंडा होने के लिए और ये जो आलू है वो हल्के से ठंडे हो चुके हैं। अब हम इनमें से ले लेंगे एक आलू और इसे एक प्लेट में रख देंगे और साथ ही में लेंगे कुछ इस टाइप का बाउल या फिर कोई प्लेट जिसकी सरफेस प्लेन हो, ताकि हम इस आलू को अच्छे से प्रेस कर सकें।
हमने इस बाउल को आलू के ऊपर रख के इसे अच्छे से प्रेस कर लिया है और यहाँ पे देखिए जो आलू है वो कितने परफेक्टली प्रेस हो चुका है। सेम तरीके से हमें यहाँ पे बचे हुए सभी आलू को प्रेस कर लेना है। हल्के हाथों से हम इस बाउल को प्रेस करेंगे और ये जो आलू है बहुत ही आसानी से प्रेस हो जाएगा। इन आलू को जब आप प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे हल्के हाथों का यूज़ करना है। अगर आपने इसे ज़ोर से प्रेस किया तो ये आलू टूट जाएंगे, तो इस टिप का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए सभी आलू को हमने यहाँ पे प्रेस करके रेडी कर लिया है। तो अब हम इन्हें कर लेते हैं क्रिस्पी ब्राउन फ्राई। ऑयल को हमने फिर से प्रीहीट कर लिया है और इसमें ऐड कर देते हैं आलू। हमें इस आलू को चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन क्रिस्पी ब्राउन ना हो जाए। सभी आलू को हम यहाँ पे ऐड कर देंगे और बीच-बीच में हम इन्हें चेक करते रहेंगे। जब इन आलू का कलर कुछ इस तरीके का हो जाएगा तो समझ जाइएगा कि ये रेडी है। ये जो आलू है ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाते हैं फ्राई होने के बाद में। यहाँ पे इन आलू को हम दो बार फ्राई कर रहे हैं, इसीलिए इनका जो सरफेस टेक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन जाता है डबल फ्राई होने के बाद में। सभी आलू को हमें यहाँ पे ऑयल में से निकाल लेना है और इनके लिए बना के रेडी करते हैं एक चटपटा सा मसाला। हम यहाँ पे इन आलू की बनाने वाले हैं Aloo tuk chat. तो इन आलू को एक्स्ट्रा चटपटा बनाने के लिए हम बनाने वाले हैं एक मसाला। उसी के लिए हमने यहाँ पे ले ली एक कढ़ाई और उसमें ऐड कर लिया है वन टेबलस्पून ऑयल। ऑयल को हमें यहाँ पे ज़्यादा ओवर हीट नहीं करना है। ऐड करेंगे कुछ मसाले, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को हम यहाँ पे ऑयल के साथ थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और फिर ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून Chat masala और वन फोर टी स्पून ऐड कर लेंगे नमक। इन सभी मसालों को हम यहाँ पे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधे मिनट के लिए इसे अच्छे से कुक होने देंगे ऑयल के साथ में। जैसे ही मसाला रेडी हो जाए इसमें ऐड कर देंगे आलू को और आलू को हम यहाँ पे हल्के हाथों से इस मसाले के साथ में मिक्स कर लेंगे। धीरे धीरे करके इन आलू को आप स्पून की हेल्प से मिक्स कीजिएगा मसाले में, या फिर आप इन्हें टॉस भी कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे आलू को फास्ट मिक्स करने की कोशिश की तो ये जो आलू है वो टूट भी सकते हैं। तो आपने यहाँ पे धीरे धीरे करके इसे मिक्स करना है जब तक ये आलू के ऊपर मसाला अच्छे से कोट ना हो जाए। जैसे ही ये मसाला आलू के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए तो हम यहाँ पे फ्लेम को बंद कर देंगे। करीबन हमने यहाँ पे इन आलू को हाफ मिनट के लिए कुक किया है। लीजिए ये परफेक्टली बन के रेडी है। बहुत ही अच्छी तरीके से जो मसाला है इसके ऊपर कोट हो चुका है। तो इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और बना लेते हैं एक मज़ेदार चटकारेदार चाट इनकी।
तो हमने इन आलू को ले लिया है एक बाउल में, उसके ऊपर ऐड कर देंगे Green chutney. उसके बाद हम ऐड कर देंगे इमली की चटनी। ये दोनों भी चटनी की रेसिपीज़ हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखी है तो इसकी जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। हरी चटनी और इमली की चटनी हमने यहाँ पे दो दो चम्मच ऐड की है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से चटनी की क्वान्टिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऐड कर लेंगे थोड़ा सा अनारदाना और साथ ही में ऐड कर देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। इन सभी को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें हम निकाल लेंगे एक सर्विंग प्लेट में। ज़रा रुकिए, जो चाट है वो अभी बनके रेडी नहीं हुई है कम्प्लीटली। अब हम इसे निकालेंगे एक सर्विंग प्लेट में और यहाँ पे हम देंगे इसे एक प्रॉपर चाट का टेक्सचर। आलू चाट को हम निकाल लेंगे इस सर्विंग प्लेट में। पहले चाट को पहले इस प्लेट में अच्छे से अरेंज कर लीजिए, फिर उसके बाद हम इसके ऊपर ऐड करेंगे कुछ चटपटी सी चटनियाँ। सबसे पहले हम यहाँ पे ऐड करेंगे दही। दही में हमने दो चम्मच शुगर ऐड की है और उसे अच्छे से फेंट लिया है और उसके बाद हम इस पर ऐड कर रहे हैं। अब ऐड कर लेंगे पुदीने की हरी चटनी। आपने यहाँ पे ऑब्जर्व किया होगा कि जो दही और चटनी है उसे हमने थोड़ा सा लिक्विड ही रखा है। ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि जो आलू है वो ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी बने हैं। जब ये चटनी इस आलू के अंदर जाएंगी तभी जो चाट है वो अंदर से जूसी और चटपटी बनेगी। अब हमने यहाँ पे ऐड कर ली है इमली की चटनी। ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ी सी बारीक सेव और थोड़े से अनार दाने और सेंटर पे रख देंगे थोड़ा सा हरा धनिया इस चाट को एक अच्छा सा लुक देने के लिए। लीजिए बनके रेडी हमारी ये चटपटी सी चाट। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और टेम्पटिंग रेसिपी है ये, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है ये। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर ले ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको उसकी नोटिफिकेशन आ जाए। इस रेसिपी को ट्राई करें। चलिए मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।